हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत इस नई वीडियो में। बात करने वाले हैं बिहार ई कल्याण के माध्यम से जो पैसा मिलता है मैट्रिक इंटर पास प्रोत्साहन योजना, उसमें आप लोगों को काफी सारी प्रॉब्लम आ रही है। मैंने आप लोगों को एक वीडियो बना के बताया था कि कैसे आपको फॉर्म को अप्लाई करना है। मैट्रिक बालक बालिका प्रोत्साहन योजना 2022 के लिए आवेदन करने के लिए लिंक चालू किया गया है, मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ इसके ऊपर। इसके बाद इंटर पास जो भी गर्ल्स हैं, फर्स्ट सेकेंड थर्ड किसी भी कैटेगरी से आती हो, गर्ल्स होनी चाहिए, उनको पच्चीस हजार के लिए आवेदन यहाँ पे स्टार्ट कर दिए गए हैं। दोनों का मैंने अलग अलग वीडियो बनाया हुआ है। उस वीडियो पर इतना ज्यादा कमेंट आ रहा है प्रॉब्लम को लेकर, जैसे कि यहाँ पे देखिए मैंने सारे प्रॉब्लम्स यहाँ पे नोट किए हुए हैं जो मेजर प्रॉब्लम्स हैं। बाकी तो बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं, लेकिन जो मेजर प्रॉब्लम है, जो ज्यादा पूछे जाने वाले क्वेश्चंस हैं, उसको हम यहाँ पे नोट किए हुए हैं और उन सबका जो है हम आपको सोल्यूशन बताएंगे। सबसे बड़ा प्रॉब्लम आ रहा है नो रिकॉर्ड फाउंड बता रहा है। इसके बाद हम बात करेंगे लिस्ट में नाम नहीं है और एलिजिबल है तो इसके लिए क्या करना होगा, और स्टेटस चेक करने पर भी उनका कुछ नहीं बता रहा है, तो ये भी हम आपको बताएंगे। इसके बाद स्टेटस चेक करने पर बैंक अकाउंट रिजेक्ट बता रहा है। जैसे कि सरकार ने ना पहले से ही पैसा सोचा था कि मेधा सॉफ्ट के माध्यम से हम भेज देंगे, लेकिन सरकार जो है पैसा भेजने में असक्षम रही। काफी सारे बच्चों को पैसे भेज दी, मान के चले 50% बच्चों के अकाउंट में पैसे जो है बिना आवेदन के ही आ गए हैं, लेकिन 50% का वो भेजने में असक्षम रही, तो इसलिए उन्होंने जो है यहाँ पे क्या किया, पोर्टल चालू किया। लेकिन पोर्टल पे भी काफी सारे समस्याएं आ रही है। काफी सारे बच्चों के अकाउंट में पैसे तो भेजे गए हैं, लेकिन उनका जो है अकाउंट में पैसे नहीं आए हुए हैं। स्टेटस चेक करने पर जो है बैंक अकाउंट रिजेक्ट बता रहा है, तो इसका क्या सोल्यूशन है। मैक्सिमम बच्चों का ऐसा प्रॉब्लम हुआ है। चौथा क्वेश्चन है कि जब बालक यहाँ पे फॉर्म अप्लाई कर रहा है मैट्रिक वाले में जाके, तो वहां पे क्या हो रहा है, उनका जो है आ, मेल तो है तो मेल ही भरेगा वो, लेकिन जब वो फॉर्म फाइनल सबमिट कर दे रहा है तो वहां फीमेल हो जा रहा है। इसका भी क्या सोल्यूशन है फ्रेंड्स, ये भी हम यहाँ पे आपको बताने वाले हैं। इसके बाद से जब आप फॉर्म अप्लाई कर दे रहे हैं या जिनका आवेदन पहले से है उनका जो है स्टेटस चेक करने पर In-process बता रहा है स्टेटस चेक करने पे, तो पैसा कब तक आएगा, जो भी उनका स्कॉलरशिप मिलने वाला है। मैट्रिक का है तो आठ हजार मिलेगा तो दस हजार मिलेगा, इंटर है तो पच्चीस हजार मिलेगा। तो स्टेटस चेक करेंगे तो आपको बता रहा है In-process. इसका सोल्यूशन क्या है, अप्लाई करने पर आधार आलरेडी exist बता रहा है। छह नंबर सबसे ज्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं कि हमारा जो आलरेडी exist वहां पे शो हो रहा है कि हम आवेदन करने में असक्षम है, तो इसका क्या सॉल्यूशन होगा और क्यों ऐसा शो हो रहा है, ये भी मैं आपको यहाँ पे समझाने वाला हूं। और किसी किसी ने भी पूछा किसी की सूची में नाम नहीं है और पैसा नहीं आया है, लड़की है फर्स्ट डिवीजन से है, कैसे होगा कुछ बताइए। तो सेम वही प्रॉब्लम, लिस्ट में नाम नहीं है, ना डन वाला लिस्ट में नाम है, ना रजिस्ट्रेशन वाला लिस्ट में नाम है, और वो फर्स्ट डिवीजन है मतलब एलिजिबल है, फिर भी इसका कोई जो है ऑप्शन नहीं आ रहा है फॉर्म अप्लाई करने के लिए, हम क्या करें। चलिए फ्रेंड्स अब बात करते हैं एक एक जो है प्रॉब्लम को लेकर। सबसे पहले फ्रेंड्स हम आपको ये बता देते हैं कि आप जो है एप्लीकेशन स्टेटस कैसे चेक करेंगे।
ये जो है आप समझ जाइएगा अच्छे से ना, तो आपको सारी प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। यहाँ पे उसी का सोल्यूशन आप ढूंढ लेंगे अगर आप एप्लीकेशन स्टेटस चेक करना समझ जाते हैं तो। यहाँ पे आप आएंगे और मैट्रिक वाले हैं तो आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपके लिए यहाँ पे पोर्टल खुलेगा। यहाँ पे आना है रिपोर्ट वाले सेक्शन में, यहाँ पे दो नंबर आना है, click here to view application status, आप इस पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपके मार्कशीट पे ना, अगर आप दसवीं से हैं तो दसवीं के मार्कशीट पे आपका जो है रोल कोड के साथ रजिस्ट्रेशन नंबर और पास ईयर रहता है, रजिस्ट्रेशन ईयर, वो लिखेंगे, ठीक है ना, और सर्च पे क्लिक करेंगे। अगर आप इंटर वाला चेक करना चाहते हैं तो इंटर वाले पे यहाँ पे आएंगे, इंटर वाले पे, और यहाँ पे आने के बाद से आपको क्या करना है, यहाँ पे इंटर का एप्लीकेशन स्टेटस आप चेक कर सकते हैं। कैसे चेक करना है भी आप समझ लीजिए। तो इंटर वालों को आर से स्टार्ट होता है रजिस्ट्रेशन नंबर, बिना मतलब यहाँ पे आवेदन किए हुए भी आप एप्लीकेशन स्टेटस को चेक कर सकते हैं। जी हाँ, यहाँ पे भी देखिए इंटर वाला है, हम आते हैं यहाँ पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे हम क्या करते हैं, एक रजिस्ट्रेशन नंबर लिख के हम जो है सर्च करते हैं, ठीक है ना, और इसी से आपको पता चल जाएगा कि आपका जो है क्या स्टेटस है, ठीक है। इससे आप स्वयं पता कर सकते हैं कि आप जो है सबमिट किए हैं फॉर्म की नहीं किए हैं। जैसे कि मेरे पास एक यहाँ पे है, मैं उसको यहाँ पे चेक करता हूँ। देखिए यहाँ पे मैंने एक जो है सर्च किया रजिस्ट्रेशन नंबर लिख के, ये जो है रजिस्ट्रेशन नंबर कहाँ मिलेगा, तो अगेन मैं बोल रहा हूँ आपके मार्कशीट पे लिखा हुआ है। यहाँ पे देखिए आपको बेनिफिशियरी स्टेटस दिखा रहा है कि आपने एप्लीकेशन अभी तक सबमिट नहीं किया हुआ है। तो इनका यहीं से पता चल गया कि स्टेटस में क्या है इनका, कि अभी तक इनका फॉर्म जो है सबमिट नहीं हुआ है। तो इसका जो है क्या है, इसका क्या है कि अब आपको क्या करना है, यहाँ आना है स्टूडेंट वाले सेक्शन में और रजिस्ट्रेशन फॉर स्टूडेंट पे क्लिक करके आपको जो फॉर्म को सबमिट करना है, अप्लाई करना है, ठीक है। तो ये आपका पहला ऑप्शन आता है। एक और मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ आपको, एक और मैंने यहाँ पे देखिए सर्च किया तो यहाँ पे लिखा रहा है नो रिकॉर्ड फाउंड। ये भी प्रॉब्लम है, तो मैंने आपको सबसे ऊपर में ही लिखा हुआ है नो रिकॉर्ड फाउंड बता रहा है तो क्या करें। तो फ्रेंड्स देखिए, अगर आप एप्लीकेशन स्टेटस यहाँ चेक कर रहे हैं, फॉर्म अप्लाई कर दिए हैं या आप एलिजिबल हैं फिर भी आपका नो रिकॉर्ड फाउंड बता रहा है, तो इसका क्या सॉल्यूशन है फ्रेंड्स? इसका मतलब यह है कि आप जो है लिस्ट से छूट गए हैं। यानी फ्रेंड्स अब आपको करना क्या होगा, मेल करना होगा। मेल के लिए फ्रेंड्स इन्होंने देखिए यहाँ पे M K U Y help दो हजार बाईस at the rate Gmail dot com, यहाँ पे आपको जो है अपना marksheet, Aadhaar card, bank passbook, ये तीन चीज आप जो अटैच करके इनको मेल करेंगे और बोलेंगे कि मेरा लिस्ट में नाम नहीं है और ना ही जो है मेरा स्टेटस चेक करने पर नो रिकॉर्ड फाउंड बता रहा है। क्योंकि देखिए हुआ क्या है ना, बिहार सरकार जो है ना 50% बच्चों का पैसा जो है भेज दी है और 50% बच्चों का जो है पैसा नहीं भेजी है और उनको बोली है कि आप आवेदन करिए। तो जिनका पैसा चला गया उनको तो बल्ले बल्ले, उनको कोई टेंशन ही नहीं है। जिनका पैसा नहीं आया हुआ है वो यहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन नंबर लिख के सर्च करेंगे तो उनका स्टेटस बता देगा कि आपका पैसा का स्टेटस क्या है। अभी तक आपने फॉर्म सबमिट किए होंगे तो वो भी दिखा देगा, नहीं किए होंगे तो मैंने आपको दिखाया ना कि फॉर्म नॉट सबमिटेड दिखा रहा था।
अगर कोई प्रॉब्लम आता है तो ये भी प्रॉब्लम आपको शो होगा कहाँ पे, तो In-process बता रहा है। ये भी स्टेटस चेक करने पर आपको In-process भी बताएगा। मतलब ये अगर आपने आवेदन किया ही नहीं है, पहले से ही स्टेटस चेक करने पे In-process दिखा रहा है, तो समझ लीजिए कि आपको बिना आवेदन किए हुए पैसा आ जाएगा, तो इसकी टेंशन नहीं लेनी है। तो In-process बता रहा है तो आपको वेट करना है। दूसरा नो रिकॉर्ड Found का मैंने बता दिया कि आपका जो है लिस्ट में नाम ही नहीं है, तो इसके लिए आपको मेल करना होगा। आप elegible होते हुए भी आप वंचित हैं तो इसके लिए फ्रेंड्स आपको क्या करना होगा, जो है यहाँ पे मेल करना होगा। तो ये चीज आप जो है करेंगे जिससे आपको जो है यहाँ पे सॉल्यूशन मिलेगा। वो लोग आपका जो है जानकारी को ऐड करेंगे, आपके मार्कशीट और आपके registration number, Admit Card, Aadhaar card, bank passbook को वेरीफाई करके। तो आप जो है एक बार यहाँ पे मेल करिए। मेल आईडी मैंने आपको बताया फ्रेंड्स, यहाँ देखिए नीचे में लिखा हुआ है, यहाँ हेल्प डेस्क नंबर भी दिया, लेकिन नंबर पे फोन लगता नहीं है। तो पहले आप अपना एप्लीकेशन स्टेटस को चेक करेंगे, यहाँ पे ही आपको सारी जानकारी का पता चल जाएगा कि आपका क्या है क्या नहीं है, सब चीज बता देगा यहाँ पे। अगर आप फॉर्म नहीं सबमिट किए हैं तो not submitted लिखाएगा, In-process है तो In-process भी बताएगा। अगर आपका यहाँ पे नो रिकॉर्ड Found बताएगा तो समझिए आपका लिस्ट में नाम ही नहीं है, तो उस तरह से आप क्या करेंगे, जो है मेल करेंगे इनको। तो ये यहाँ पे आपको जो है पता चल जाता है। दूसरा ऑप्शन ये भी है फ्रेंड्स कि आप यहाँ लिस्ट में नाम देखेंगे और अगर आपका लिस्ट में नाम नहीं है तो आपको मेल करना होगा। इसके अलावा कोई ऑप्शन है ही नहीं आपके पास। यहाँ पे मान लीजिए ना ही डन वाले लिस्ट में नाम है, ना ही न्यू रजिस्ट्रेशन वाले लिस्ट में नाम है, तो आपको क्या करना है फ्रेंड्स, मेल करना होगा। ये देखिए मेल आईडी है, यहाँ पे भी साफ साफ लिखा गया है कि पोर्टल पर पंजीकरण के बाद कृपया विभागीय तथा बैंक खाते के सत्यापन का इंतजार करें। सत्यापन के पश्चात सही पाए जाने पर आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर यूजर आईडी पासवर्ड भेजा जाएगा। आपको इस आईडी और पासवर्ड से लॉगिन करके आवेदन का अंतिम रूप देना है तथा समय समय पर पोर्टल जाकर अपनी आवेदन की स्थिति देखना है तथा त्रुटि रहने पर ईमेल के माध्यम से सूचित करना है। अपने आवेदक को अंतिम रूप देने के 10 दिन के अंदर अपने दिए गए बैंक खाता को पोर्टल पर जरूर जांच कर ले। कृपया यूजर आईडी पासवर्ड किसी को शेयर न करें। तो इन्होंने तो ये भी साफ साफ लिखा हुआ है कि अगर कोई भी दिक्कत होती है त्रुटि होने पर आप जो है हमें ईमेल के माध्यम से सूचित करना है। तो ईमेल आईडी इनका देखिए यहाँ पे है। अगर आप elegible हैं, लिस्ट में नाम नहीं है, ना ही डन वाले में है, ना ही न्यू रजिस्ट्रेशन वाले सेक्शन में है और ना ही यहाँ पे स्टेटस चेक करने पे नो रिकॉर्ड Found बता रहे हैं और आप elegible हैं, तो आपको दूसरा ऑप्शन यही है कि आपको मेल करना होगा। इसके अलावा कोई आपके पास ऑप्शन नहीं है कि आप यहाँ पे पैसा ले सकते हैं। ये जो है फ्रेंड्स बिहार सरकार की बहुत बड़ी नाकामी है, जो स्टूडेंट को परेशान होना पड़ता है। अगर बिहार सही से काम करती ना फ्रेंड्स, तो किसी को पैसा भेजने में कहीं भी प्रॉब्लम नहीं होता है। आप खुद फ्रेंड्स जो है दूसरे राज्य का देख लीजिए, उन लोगों का कितना स्मूथ पोर्टल काम करता है, कितने अच्छे से उनका सर्वर काम करता है, कहीं धांधली नहीं होती, कहीं प्रॉब्लम होता ही नहीं है उन लोग को। उनकी जानकारी ऑटोमेटिक जो है सरकार के पास पड़ी रहती है और खुद जो है एक क्लिक में वो लोग पैसा भेज देते हैं। सरकार को भी ऐसा बनाना चाहिए इकोसिस्टम जिससे बच्चों को प्रॉब्लम ना हो। अगर आपको पैसा देना ही है तो इतना झमेला क्यों कर रहे हो आप लोग, सही से पैसा भेज दो सभी के अकाउंट में।
स्कूल से वेरिफिकेशन करवा के, स्कूल वाले तुरंत वेरिफिकेशन कर देंगे। या आप यही वाला पोर्टल सही से अगर आप काम करवाएंगे तो सही से ही सारी चीजें हो जाएगी। तो आप सही से तो काम करते नहीं, आप लोग बच्चों खुद परेशान होते हैं। तो फ्रेंड्स ये आपको समझ में आ गया कि नो रिकॉर्ड फाउंड, लिस्ट में नाम नहीं है, स्टेटस चेक करने पर अकाउंट रिजेक्ट बता रहा है। इसका सॉल्यूशन क्या है फ्रेंड्स की या तो आपका अकाउंट जो है बंद पड़ा होगा या जो है अकाउंट मिसमैच होगा। ये अकाउंट रिजेक्ट किनको बता रहा है, तो जिनके सरकार ऑलरेडी पैसा भेज चुकी है और उनको स्टेटस चेक करने पे अकाउंट रिजेक्टेड बता रहा है। तो या तो आपका अकाउंट में प्रॉब्लम होगा, आपका अकाउंट बंद पड़ा होगा, या जो है आपका अकाउंट और आपके जो मार्कशीट है उसमें जो है मिसमैच होगा। तो इसके लिए आपको अकाउंट पहले चेक करवाना होगा कि अकाउंट चालू है कि नहीं चालू है, और अकाउंट रिजेक्टेड इसके बावजूद भी दिखा रहा है सब चीज सही होने के बाद से। तो दूसरा ऑप्शन यही है कि आपको मेल करना होगा। स्टेटस चेक करने पर बैंक अकाउंट रिजेक्ट है तो आपको मेल करना होगा। सभी चीज सुधरवाने के बाद पहले आप अपना जो है डॉक्यूमेंट्स को चेक कर लीजिए कि मेरा अकाउंट जो हमने दिया हुआ है पहले से वो और मेरा मार्कशीट का जो स्पेलिंग है, अकाउंट का स्पेलिंग है, वो सब सही है कि नहीं है। अगर मिस्टेक है तो आप पहले सुधरवा लेंगे, नहीं मिस्टेक है उसके बावजूद भी अकाउंट रिजेक्टेड दिखाया है तो आपको मेल करना होगा। मेल और फीमेल हो जा रहा है, मतलब मेल का फीमेल हो जा रहा है फ्रेंड्स, ये भी एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। इसका कोई ऑप्शन नहीं है फ्रेंड्स। आप जो है अभी वेट करिए दो चार दिन, जो भी लोग हैं मेल वो अभी दो चार दिन वेट करिए। सरकार यहाँ पे जो सर्वर है वो जो है बिल्कुल अच्छे ढंग से काम नहीं कर रहा है जब आप फॉर्म भर रहे हैं तो, तो अभी दो चार दिन वेट कर लीजिए। मेल वाले फीमेल वाले अप्लाई कर सकते हैं। और आप लोग जो है इसको जरूर रिपोर्ट करिए, मतलब ये कि आप ये जानकारी को जरूर मेल करिए कि हम लोग जब मेल हैं और फॉर्म भर रहे हैं तो वहां पे फीमेल हो जा रहा है, सब चीज देखने के बावजूद भी हम मेल भी चूज किए हैं, सब चीज होने के बावजूद भी फीमेल हो जा रहा है। तो इसके लिए फ्रेंड्स आपको जो है यहाँ पे क्या करना होगा, मेल करना होगा कि ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि ये तो बालक बालिका दोनों के लिए पोर्टल है, यहाँ पे देख सकते हैं। तो आपको मेल करना होगा। देखिए सभी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन एक ही है, मेल। आप स्टेटस चेक करेंगे क्योंकि दूसरा ऑप्शन है ही नहीं और इनका हेल्पलाइन नंबर कभी फोन लगता नहीं है। तो आप लोग मेल करिए अपनी प्रॉब्लम को, शायद ये लोग रिप्लाई करें या रिपोर्ट करिए कि पोर्टल को सही ढंग से चालू करो, मेरा फॉर्म अप्लाई नहीं हो रहा, हम एलिजिबल है, लिस्ट में भी नाम नहीं है। सारा प्रॉब्लम का सोल्यूशन क्या है फ्रेंड्स, मेल। आपको इस पे जो है अच्छे से मेल आईडी पे मेल बना के मैटर को सही जानकारी से आप जो है मेल करेंगे सभी जानकारी को, जिससे ये लोग समझे और आपकी जो है प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ये लोग बता दें कि क्या है या ठीक कर दें। क्योंकि इनके पास जो है ना ऑफिशियल लॉगिन है, ऑफिशियल लॉगिन करके ये जो चाहे वो कर सकते हैं इस पोर्टल के अंदर। तो आप लोग जब मेल करेंगे ना तो उनके पास जानकारी पहुंचेगी कि ऐसे ऐसे प्रॉब्लम आ रहे हैं, तो वो जो है उसको ठीक करेंगे। समझ में आ रहा है ना फ्रेंड्स? तो ये चीज आपको करना होगा। अप्लाई करने पर आधार आलरेडी exist बता रहा है, इसका क्या सॉल्यूशन है फ्रेंड्स? देखिए अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो आधार नंबर ऑलरेडी exist बता रहा है, तो आपको टेंशन नहीं लेनी है, आपका ऑलरेडी पहले से अप्लाई हो चुका होगा, जो कि सरकार खुद जो है आपको इस पैनल में डाल दी हुई है और आपको पैसा बिना आवेदन के ही आ जाएंगे। इसके लिए क्या करना होगा, आपको यहाँ पे रिपोर्ट में जाके एप्लीकेशन स्टेटस चेक करना होगा। एप्लीकेशन स्टेटस चेक कर लेंगे, उसमें आपका दिखा देगा कि आपका इन प्रोग्रेस है या जो भी प्रॉब्लम है वो दिखा देगा। यहाँ पे मैंने स्टार्टिंग में ये पहले आपको सिखाया कि एप्लीकेशन स्टेटस कैसे चेक करेंगे, ये आप चेक करना समझ जाते हैं और उसमें जो स्टेटस आता है उसके अकॉर्डिंग आप जो एक्शन लेंगे, आपका पैसा इजीली जो है आ जाएगा। तो ये फ्रेंड्स आपको यहाँ पे देखना हुआ है। उम्मीद करता हूँ आपको जानकारी समझ में आया होगा। और ये दोनों के लिए है, मैट्रिक और इंटर दोनों के लिए है, सेम जो प्रॉब्लम आ रही है आप जो है देख सकते हैं। मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, हमें दीजिए इजाजत और देखते रहिए DS helping forever. Thank you for watching. जय हिंद।